Hello everyone, welcome to the study concept. Bharat के भूगोल की सीरीज में आपका फिर से स्वागत है। अगले 10 प्रश्न मैं लेकर आया हूं आपके सामने जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि भारत के भूगोल यानी कि indian geography पर आधारित है। वो सभी एग्जाम जैसे कि mppsc, upsc या फिर अन्य सिविल सर्विसेज जो भी विद्यार्थी दे रहे हैं उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा, क्योंकि इसमें वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करूंगा जो कि इन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आप सभी विद्यार्थी लगातार मेरे इस तरीके के वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, और साथ ही साथ वीडियो के क्वेश्चन समझ में आते हैं और अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करता हूं अगले 10 प्रश्न जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए होने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ Unacademy के बारे में। India's largest learning platform Unacademy, जिसको कि सब्सक्राइब करें आप, 10% का डिस्काउंट पाएं रेफरल कोड लगाकर जो कि है HARDYALKUSHWAHA, और प्लस की यूजर्स बन के आप कंप्लीट प्रिपरेशंस कर सकते हैं। Unacademy में आप फ्री में आप अनलिमिटेड सिलेबस मिलता है, वहीं प्लस में आपको कंप्लीट सिलेबस मिलता है, unlimited mock test, PDF notes, dedicated doubt clearing sessions, prelims और मेंस की पूरी तैयारी और 2000 से अधिक क्वेश्चंस जो कि कवर होते हैं डिफरेंट सब्जेक्ट के। Unacademy पर पढ़ने के फायदे क्या हैं अगर आप प्लस के यूजर्स बनते हैं? यहाँ पर आप learn from the favourite teacher through the live class, structure learning होती है डिफरेंट बैच कोर्स, डिफरेंट एग्जाम्स के, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस जो कि लाइव क्लास में, इंटरेक्शंस, पोल, कमेंट्स, क्विज के द्वारा, और एक ही सब्सक्रिप्शन में अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा सभी एजुकेटर्स का। वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं और पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, और साथ ही साथ 10% का डिस्काउंट मिलेगा। मेरा रेफरल कोड HARDYALKUSHWAHA आप जैसे यूज करेंगे आपको एडमिशन में सीधे 10% का डिस्काउंट प्राप्त होगा। MPPSC combo prelims 2020 free mock test series दिसंबर की, जो कि 19 दिसंबर को ये स्टार्ट होगी, जिसमें कि आपको फर्स्ट रैंक होल्डर्स को स्कॉलरशिप 75%, 100%, 50% और 25% यहाँ पर दी जाएगी। MPPSC MPG के ब्रह्मास्त्र में आपको वीकली रिवीजन टेस्ट सीरीज मिलती है जो कि हर थर्सडे आपको यहाँ पर करवाई जाती है इवनिंग 6 ओ क्लॉक। प्लस के जो बैचेज हैं जो स्टार्ट हुए हैं सब्सक्रिप्शन के बाद में, वो देख लेते हैं अपन ने कौन कौन से बैच अभी स्टार्ट हुए हैं प्लस में। 8 मंथ का फाउंडेशन बैच कोर्स MPPSC prelims और मेंस की तैयारी के लिए हिंदी मीडियम के स्टूडेंट के लिए 10 दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है, जो कि प्लस के यूजर्स के लिए है। अगला बैच टारगेटेड mppsc प्रीलिम्स का 75 डेज का ये बैच है जो कि 10 दिसंबर से स्टार्ट हुआ है, जिसमें कि मध्य प्रदेश के टॉप एजुकेटर्स आपको स्टडी करवाएंगे। पूरा सिलेबस mppsc प्रीलिम्स का कंप्लीट यहाँ पर होगा, सारे डाउट क्लियर होंगे और पीडीएफ नोट्स भी यहाँ पर दिए जाएंगे। नेक्स्ट बैच 8 मंथ का फाउंडेशन बैच कोर्स प्रीलिम्स और मेंस के आंसर राइटिंग के साथ में हिंदी मीडियम का 15 दिसंबर से ये स्टार्ट हुआ है।
Madhya Pradesh police sub inspector का बैच तेरह दिसंबर से स्टार्ट हो चुका हो चुका है, जिसमें कि पूरा मध्य प्रदेश सब इंस्पेक्टर का सिलेबस कंप्लीट करवाया जा रहा है। अगला जो बैच है वो mppsc मेंस के पेपर टू की आंसर राइटिंग का ये बैच है, जिसमें कि 14 दिसंबर से ये बैच स्टार्ट हो चुका है, जिसमें कि मेंस की पूरा सेकंड पेपर के प्रिपरेशन यहाँ पर कंप्लीट किया जा रहा है। नवंबर के सारे बैचेस का आपको एक्सेस मिलेगा। आप प्लस के यूजर्स बनेंगे तो प्लस में आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट के साथ में रेफरल कोड लगाना है और प्लस के यूजर्स बन के आप सारे बैचेस का एक्सेस कर पाएंगे नवंबर में, और साथ ही साथ में दिसंबर के जो बैच होंगे उनका भी एक्सेस आपको इसमें मिलेगा। सब्सक्रिप्शन के जो प्लान है वो 24 महीने, 12 महीने, 6 महीने और 3 महीने के हैं। तो किसी भी एक प्लान को चूज करते हुए रेफरल कोड लगाएं, HARDYALKUSHWAHA टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और आप प्लस के यूजर्स यहाँ पर बन पाएंगे। तो किसी भी एक को प्लान को फटाफट आप सब्सक्राइब करें, जिससे कि प्लस में आपको बेहतर ढंग से आपका प्रिपरेशन हो पाएगा। तो अभी सब्सक्राइब करें Unacademy पर mppsc और व्यापम की कैटेगरी के लिए और क्रैक करने के लिए तैयार हो जाएं। रेफरल कोड मेरा HARDYALKUSHWAHA लगाना ना भूलें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा और प्लस के यूजर बन के आप कंप्लीट विद theory classes यहाँ पर प्रिपरेशन कर पाएंगे। तो let's crack with the Unacademy.
लीजिए पहला प्रश्न आ गया भारत के भूगोल का। गंगा बेसिन में वर्षा वितरण का जो प्रतिमान है वो घटता है किस तरफ में? ए विकल्प, बी, सी या फिर डी। कौन सा विकल्प इसमें से सही होगा? तो इसका जो सही आंसर है वो ए सही है, यानी कि पश्चिम से पूर्व की ओर और उत्तर से उत्तर से दक्षिण की ओर ये घटता है। This is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया क्वेश्चन नंबर सेकंड। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन यानी कि स्टेटमेंट सही है? पहला, दूसरा और तीसरा, तीन स्टेटमेंट दिए हैं। कूट में आंसर देना है कि कौन कौन सा कथन, कौन कौन से स्टेटमेंट सही होंगे। तो इसका जो सही विकल्प है वो तीनों के तीनों स्टेटमेंट सही हैं, यानी कि मुंबई से मुंबई में पुणे से अधिक वर्षा होती है क्योंकि वह पश्चिम घाट से पूर्व विमुख अवस्थित, यानी कि पूर्व से अलग दूर हटके है। और विदर्भ क्षेत्र में अर्ध शुष्क वातावरण होता है क्योंकि यहाँ वृष्टि छाया का क्षेत्र अवस्थित है। भारत में मानसून कश्मीर घाटी में अंत तक पहुंचता है, यानी कि सबसे आखिर में पहुंचने वाला जो मानसून है वो कश्मीर घाटी में ही पहुंचता है, यानी कि तीनों विकल्प इसके सही होंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड, भारत में निम्नलिखित में से किस प्रकार के वन सर्वाधिक महत्व क्षेत्र में पाए जाते हैं? ए, बी, सी, डी। तो कौन सा विकल्प इसमें सही होगा? तो इसका सही विकल्प है वो उष्ण कटिबंधीय अर्ध पर्णपाती वन भारतवर्ष में सबसे अधिक पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर, भारत के कुछ भागों में यात्रा करते हुए आप देखेंगे कहीं-कहीं लाल मिट्टी पाई जाती है। इस मिट्टी का रंग लाल होने का कारण क्या है? ए, बी, सी और डी। तो इसका जो सही विकल्प है वो है सी विकल्प सही होगा, फेरिक ऑक्साइड की विद्यमानता, यानी कि इसमें फेरिक ऑक्साइड होने के कारण ये मिट्टी का करण जो रंग है वो लाल हो जाता है, यानी कि इसमें आयरन की अधिकता के कारण और आयरन के साथ में ऑक्सीडेशन जैसे होता है, जैसे नमी आती है तो उस मिट्टी का रंग लाल हो जाता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, मृदा संरक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित प्रचलित पद्धतियों पर विचार कीजिए। पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। तो भारत में मृदा संरक्षण के उपरोक्त में से कौन सी विधियां उपयुक्त समझी जाती है, ये अपने को बताना है इसमें। तो इसमें ये चारों की चारों जो प्रोसेस है वो सारे की सारी उपयोगी है भारत में, जिसमें कि सस्य वर्तन यानी कि फसलों का हेराफेर किया जाता है कि फसल बदल बदल के यहाँ पर क्रॉपिंग करना, बालू की बाढ़ जो होती है, साथ में वेदी का निर्माण यानी कि ट्रेसिंग की जाती है, साथ में वायु रोध, यानी कि चारों के चारों विकल्प इसके सही होंगे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल वनस्पति संरक्षण हेतु इंसुइट यानी कि स्वस्थान पद्धति नहीं है? ए, बी, सी, डी। तो कौन सा विकल्प सही होगा? तो इसका बी विकल्प सही है, वानस्पतिक उद्यान जो होता है वो इसका सही उत्तर कहलाएगा। अगला प्रश्न आ गया प्रश्न नंबर सातवां, भारत में प्राचीनतम पर्वत कौन सा है? हिमालय, विंध्याचल, अरावली या फिर नीलगिरी? तो इसका जो सही विकल्प है वो है अरावली। अरावली जो माउंटेन रेंज है वो भारत की सबसे प्राचीनतम इवन पूरे विश्व की सबसे प्राचीनतम पर्वतमाला में से एक है। और ये गुजरात में, ध्यान रखिएगा, गुजरात में पालनपुर, पालनपुर से शुरू होते हुए ये सीधे के सीधे दिल्ली तक पहुंचती है, लगभग 800 किलोमीटर का रेंज है। तो दिल्ली में कहां पर? रॉयल सीमा, रॉयल सीमा तक ये जाती है, ठीक है, 800 किलोमीटर का ये पूरा क्षेत्र है। चलिए अगला क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर आठवां, भारत की सर्वोत्तम पर्वत चोटी कौन सी है? ए, बी, सी, डी। तो इसका जो सही विकल्प है वो है के टू, जिसको गॉडविन ऑस्टिन के नाम पे भी जानते हैं, और ये ट्रांस हिमालय का हिस्सा है, ध्यान रखिएगा, ट्रांस हिमालय, तो ये ट्रांस हिमालय के अंतर्गत आती है, जो कि काराकोरम, क्या कारा, काराकोरम पर्वतमाला का हिस्सा है, जो कि विश्व की सेकेंड लार्जेस्ट चोटी भी कहलाती है, और ये वर्तमान में पीओके के अंतर्गत आती है, यानी कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर के अंतर्गत ये आती है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, भारत में निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली है? अरावली, सतपुड़ा, अजंता या फिर सह्याद्री। तो इसका सही विकल्प है सी, अजंता पर्वतमाला, जो कि एक ही राज्य में फैली है और वो राज्य है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में विस्तृत है ये।
अगला प्रश्न आ गया, प्रश्न नंबर दसवां, और इस वीडियो का ये आखिरी प्रश्न है जिसमें कि बताना है निम्न में से सही क्रम क्या होगा। ये सारी की सारी माउंटेन रेंज दी है, तो इसमें सबसे बड़े आकार से लेकर कम आकार तक पहुंचना है अपने को। ए बी सी डी, तो कौन सा विकल्प सही है? तो इसका सी विकल्प सही है। इसमें सबसे ऊंची ऊंची चोटी जो है वो है माउंट एवरेस्ट, ठीक है ना। देन उसके बाद में गॉडविन ऑस्टिन जो कि सेकंड नंबर पर है, फिर आती है कंचनजंगा। माउंट एवरेस्ट जो कि नेपाल में स्थित है, नेपाल, और गॉडविन ऑस्टिन जो कि वर्तमान में पीओके का हिस्सा है और ये भारत में स्थित है, जो कि सेकंड लार्जेस्ट पीक है। फिर आती है कंचनजंगा जो कि नेपाल के करीब भारत का राज्य सिक्किम, ध्यान रखिएगा सिक्किम में स्थित है ये, सिक्किम, ठीक है। तो थर्ड लार्जेस्ट चोटी है कंचनजंगा। तो ये थे दस प्रश्न जो कि मैंने आपके सामने रखे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, साथ में वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें अगर आपको क्वेश्चन बहुत अच्छे लगे हों। साथ ही साथ मेरी इस तरीके की वीडियो देखने के लिए आप लगातार मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, इससे एक भी वीडियो आपका मिस नहीं होगा और लगातार ये सारे इंपॉर्टेंट और प्यारे और बहुत सारे क्वेश्चंस आप मेरे साथ में अध्ययन कर पाएंगे। तो इसी के साथ अपना वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। अगला वीडियो लेकर फिर हाजिर होऊंगा। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।